Hey everyone, welcome to my channel allfactlearn. Friends, हम आज के वीडियो में बात करने वाले हैं म्यूटेशन के बारे में। जैसे कि आप जानते ही हैं, हमारे बॉडी में जो जेनेटिक इंफॉर्मेशन ट्रांसफ़र करने का काम है वो कौन करता है, तो डीएनए करता है। डीएनए ही है जो कि एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन तक जेनेटिक इंफॉर्मेशन को भेजता है। कई ऑर्गेनिज्म ऐसे भी हैं जिनमें जेनेटिक मटेरियल आरएनए रहता है, जैसे कि वायरस। वायरस में जो एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन तक जेनेटिक इंफॉर्मेशन भेजने का काम है वो कौन करता है, तो आरएनए करता है। और ये जो डीएनए और आरएनए है यह नंबर ऑफ न्यूक्लियोटाइड से बने हुए रहते हैं। जब नंबर ऑफ न्यूक्लियोटाइड साथ में आते हैं तब जाके डीएनए आरएनए का स्ट्रक्चर बनता है। अब ये न्यूक्लियोटाइड किससे बना हुआ रहता है? न्यूक्लियोटाइड जो है तीन चीज़ों से बना हुआ रहता है, नाइट्रोजन बेस, शुगर और फॉस्फेट। जब यह तीन चीज़ें साथ में आती है तब जाके न्यूक्लियोटाइड का स्ट्रक्चर बनता है। और दो न्यूक्लियोटाइड जब बॉन्ड फॉर्म करते हैं तब एक बेस पेयर बनती है। जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, ये जो है एक न्यूक्लियोटाइड है और ये नीचे वाला ग्रीन वाला दूसरा है। तो ये इन दोनों के बीच जो है हाइड्रोजन बॉन्ड रहता है, इसे हम कहेंगे एक बेस पेयर। तो यहाँ पर चार बेस पेयर प्रेजेंट है। ऐसी कईयों बेस पेयर जो है डीएनए के स्ट्रक्चर में प्रेजेंट रहती है। अब म्यूटेशन यानी कि क्या, तो म्यूटेशन यानी कि जब डीएनए का रेप्लिकेशन चल रहा होता है, यानी कि जब माइटोसिस और मियोसिस की प्रोसेस होती है सेल डिवीजन के वक्त, जब जेनेटिक इंफॉर्मेशन एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन तक जा रही होती है, माइटोसिस इस मियोसिस की प्रोसेस चल रही होती है, तब वहाँ पर डीएनए का रेप्लिकेशन होता है। यानी कि एक डीएनए अपने जैसा ही दूसरा डीएनए बनाता है, यानी कि खुद का ही एक कॉपी बनाता है, जिसे कि हम डीएनए रेप्लिकेशन कहेंगे। तो इस डीएनए रेप्लिकेशन के दौरान जब जेनेटिक मटेरियल कॉपी हो रहा होता है तब वहाँ पर जेनेटिक मटेरियल कॉपी होने के समय कुछ चेंजेस आ जाते हैं। जैसा जेनेटिक मटेरियल कॉपी होना चाहिए था वैसा होता नहीं है। तो इसे हम एक इमेज के माध्यम से समझते हैं। जैसे कि आप इस सीक्वेंस में देख सकते हैं, ये है पेरेंट सीक्वेंस। तो एक्चुअल में यही सीक्वेंस जो है एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन तक कॉपी होना चाहिए, लेकिन डीएनए रेप्लिकेशन के दौरान क्या हो जाता है, इस सीक्वेंस में कुछ चेंजेस आ जाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं फिफ्थ नंबर की जो बेस पेयर है यहाँ पर टी की जगह सी आ गया। तो ये क्या हो गया, जो ऑफस्प्रिंग है उसमें गलत इंफॉर्मेशन चली गई, यानी कि जो इंफॉर्मेशन जानी चाहिए थी, जो बेस पेयर का सीक्वेंस एक्चुअल में कॉपी होना चाहिए था, वो न होते हुए वहाँ पर दूसरा ही हो चुका है। इसी को ही हम कहेंगे म्यूटेशन। जब डीएनए के सीक्वेंस में कुछ चेंजेस आ जाते हैं तो इसी को ही हम बोलेंगे म्यूटेशन। अब ये जो गलत सीक्वेंस दूसरी जनरेशन में आ चुका है, यह दूसरी जनरेशन में गलत ही प्रोटीन बनाएगा। जो कि पहले जनरेशन में काम सही से चल रहा था वो इस जनरेशन में नहीं चलेगा, क्योंकि जो प्रोटीन उसे बनाना चाहिए था वो प्रोटीन न बनाते हुए वो दूसरा ही बनाएगा। तो वो दूसरा प्रोटीन जो बनेगा हमारे बॉडी में, वो हमारे बॉडी पर गलत असर डाल देगा। यानी कि एक बेस पेयर में चेंजेस आने की वजह से पूरा बॉडी का फंक्शन क्या हो गया, डिस्टर्ब हो गया permanently. The mutation is cause due to the following reason. Internal causes. Internal causes में मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, जब सेल डिवीजन की प्रोसेस चल रही होती है तो वहाँ पर डीएनए का रेप्लिकेशन होता है, यानी कि एक डीएनए खुद के जैसा ही दूसरा डीएनए बनाता है। तो उस डीएनए रेप्लिकेशन प्रोसेस के दौरान जो एक्चुअल में जेनेटिक मटेरियल कॉपी होना चाहिए था वो न कॉपी होते हुए वहाँ पर दूसरा ही कॉपी हो जाता है, यानी कि सीक्वेंस में जो है बेस पेयर की सीक्वेंस जो रहती है डीएनए की, उसमें कुछ चेंजेस आ जाते हैं, तो वो बराबर से कॉपी नहीं हो पाता, उसके कारण जो है गलत इन्फॉर्मेशन दूसरे जनरेशन में चली जाती है। तो गलत इन्फॉर्मेशन चली गई तो वो गलत प्रोटीन बनाएगा जो कि हमारे बॉडी पर गलत असर दिखाना स्टार्ट कर देगा, जिसे कि हम डीएनए का म्यूटेशन कहेंगे। अब बात करते हैं types of mutation के बारे में। तो म्यूटेशन के कई टाइप्स होते हैं। तो फर्स्ट टाइप है उसमें से इंसर्शन। इंसर्शन यानी कि क्या होता है, addition of base into the gene sequence often known as the addition mutation. जैसे कि ये जो है एक बेस का सीक्वेंस है, तो ये है ओरिजिनल सीक्वेंस जो कि एक्चुअल में होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर तो ये प्रॉपरली कॉपी हो चुका है, लेकिन यहाँ पर एक एक्स्ट्रा बेस इसमें ऐड हो चुका है। म्यूटेशन यानी कि क्या, यहाँ पर कुछ चेंजेस आ चुके हैं, तो यहाँ पर एक एक्स्ट्रा बेस ऐड हो चुका है जिसके कारण गलत इंफॉर्मेशन जाएगी तो गलत प्रोटीन इनकोड होगा और ये गलत प्रोटीन हमारे बॉडी में गलत इफेक्ट देगा। यहाँ पर एक एक्स्ट्रा बेस इंसर्ट हुआ है इस सीक्वेंस में, इसीलिए इसे इंसर्शन कहा जाता है। नेक्स्ट है डिलेशन। डिलेशन यानी कि क्या, कुछ डिलीट होना। सम बेसिस जो है यहाँ पर सीक्वेंस में के डिलीट हो जाते हैं। ये है ओरिजिनल सीक्वेंस, तो ओरिजिनल सीक्वेंस में ये बेसिस आप देख सकते हैं, लेकिन यहाँ पर टी के बाद में जो ए था, यहाँ पर आप देख सकते हैं टी के बाद में ए है, बाद में सी है, तो टी के बाद में जो ए है जिसे कि हम एडेनाइन कहेंगे, ये एडेनाइन यहाँ पर से निकल के जा चुका है, यानी कि डिलीट हो चुका है। तो यहाँ पर सीक्वेंस में जो है चेंजेस आ चुके हैं जिसकी हम डिलेशन कहेंगे। यह है सेकंड टाइप म्यूटेशन का। थर्ड है inversion. When the some gene sequence inverted and inserted back into the original sequence. जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं ये है ओरिजिनल सीक्वेंस, तो ओरिजिनल सीक्वेंस में का ये जो डबल एडेनाइन है, तो ये डबल एडेनाइन अपनी जगह छोड़कर यहाँ आ चुका है। इस सीक्वेंस में आप देख सकते हैं ये जो एडेनाइन है यह यहाँ से यहाँ आ चुका है, तो इसी को ही हम कहेंगे इन्वर्शन, यानी कि यह अपनी जगह छोड़कर दूसरी जगह पर आ जाता है।
इसे हम कहेंगे इन्वर्शन। नेक्स्ट है सब्सटीट्यूशन। सब्सटीट्यूशन यानी कि क्या होता है, some bases of the gene sequence are replace by other bases. कुछ जो डीएनए के बेसेस है जो कि होने चाहिए थे, ये है ओरिजिनल बेसेस, यह रिप्लेस हो जाते हैं दूसरे बेसेस से। यहाँ पर तो सीक्वेंस प्रॉपरली है सी तक, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते थे टी ए ए होना चाहिए, थायमिन एडेनाइन एडेनाइन होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर दूसरा ही आ चुका है, ग्वानिन थायमिन ग्वानिन आ चुका है, यानी कि ये जो है दूसरे बेसिस से रिप्लेस हो चुके हैं। जहाँ पर थायमिन एडेनाइन एडेनाइन होना चाहिए था, वहाँ पर ग्वानिन थायमिन ग्वानिन है, इसे हम कहेंगे सब्सटीट्यूशन। तो ये जो है मोस्ट कॉमन टाइप्स है DNA mutation के। अब बात करते हैं एक्सटर्नल कॉजेज़ के बारे में। तो हमारे डीएनए में जो म्यूटेशन होता है वह होने के लिए कई फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं, जैसे कि केमिकल्स, रेडिएशन। हम एक्सरे निकालते हैं या एमआरआई करते हैं तो वो जो रेडिएशन है वो हमारे बॉडी में इजीली म्यूटेशन ला सकते हैं। तो अल्ट्रावायलेट रे जो है थायमिन को म्यूटेट करते हैं, इसके कारण हमारे डीएनए के सीक्वेंस में चेंजेस आ जाते हैं और वो हमारे बॉडी पर गलत इफेक्ट दिखा देते हैं। तो कई म्यूटेशन अच्छे होते हैं और कई म्यूटेशन बुरे भी होते हैं। कुछ म्यूटेशन ऐसे होते हैं जो कि एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन तक ट्रांसफ़र होते हैं, या फिर कुछ म्यूटेशन ऐसे भी होते हैं जो कि उस ऑर्गेनिज्म यानी कि उस जनरेशन तक ही सीमित रहते हैं। तो सोमेटिक सेल में अगर म्यूटेशन होता है तो वो एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन तक नहीं जाता, लेकिन जर्म सेल में जब म्यूटेशन होता है, हमारे जो सेक्स क्रोमोसोम है उसमें जब म्यूटेशन आ जाता है तो वो एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन तक ट्रांसफ़र होता ही होता है। तो कई म्यूटेशन अच्छे भी होते हैं और कई म्यूटेशन बुरे भी होते हैं। जब म्यूटेशन होते हैं तो वो एक प्रोटीन बनाता है और वो प्रोटीन हमारे बॉडी के लिए काफ़ी अच्छा साबित हो जाता है। लेकिन कई म्यूटेशन ऐसे भी है जो कि हार्मफुल प्रोटीन बनाता है वो, और वो जो हार्मफुल प्रोटीन है हमारे बॉडी में कई डिसीज़ को जन्म दे देता है। जैसे कि एक है सिस्टिक फाइब्रोसिस नामक डिसीज जो कि हमारे बॉडी में म्यूकस बना देता है और ये जो म्यूकस है हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम को, जो सर्कुलेटरी सिस्टम है, इसको कम्प्लीटली ब्लॉक कर देता है, जो कि हमारे बॉडी के लिए काफ़ी हार्मफुल है। कैंसर जो कि एक म्यूटेशन ही है, हमारे बॉडी में सेल्स में म्यूटेशन हो जाता है और ये जो सेल डिवीजन की प्रोसेस होती है इससे यह हमारे बॉडी में बढ़ता ही जाता है, बढ़ता ही जाता है, जो कि हमारे बॉडी के लिए काफ़ी हार्मफुल है। तो यह रहा कंप्लीट म्यूटेशन के बारे में, types of mutation, बेनिफिट्स और हार्मफुल म्यूटेशन के, और म्यूटेशन क्या है यह आप समझ गए होंगे। ऐसी कई वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दे। धन्यवाद।